स्वागत करते हैं दोस्तों आपका अपने इस YouTube channel Tech jano sikho पर। क्या दोस्तों whatsapp के केवल whatsapp के internet को आप बंद करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, क्या तरीका, मैं इसी के बारे में आपको बात करने वाला हूं। तो स्वागत है आपका Tech jano sikho यूट्यूब चैनल पर। आज आपको बताता हूँ दोस्तों whatsapp के नोटिफिकेशन को हम कैसे बंद करते हैं, क्या तौर तरीका है इसी के, सॉरी यहाँ पे whatsapp के internet को हम कैसे बंद करते हैं, इसी के बारे में आपसे बात करने वाला हूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और whatsapp के यहाँ पे हम डेटा बंद करने के बारे में सब कुछ जानकारी आपको देते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में whatsapp को ओपन कर लेना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है ना। कोने पे थ्री डॉट है, इस थ्री डॉट पे क्लिक करिए। सबसे आखिरी में सेटिंग है, सेटिंग पे आ जाइए। अब बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है ना। एक ऑप्शन यहाँ पे है स्टोरेज एंड डेटा का, इस पर आपको क्लिक करना है। और जब क्लिक करेंगे तो मैनेज स्टोरेज है, नेटवर्क यूजेज है, देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन है, ठीक है ना। यूजलेस डेटा है, when roaming है, बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे, प्रॉक्सी सेटिंग में मिल जाएगा। बट आपको यहाँ कुछ करना नहीं है, आपको ना सीधे whatsapp ऐसे आना है, इस तरह से बैक आना है और whatsapp पे ऐसे दबा के रखिएगा, ठीक है। दबा के रखेंगे तो एक ऑप्शन आ जाएगा ऐप इन्फो का, या तो आई बटन आएगा, आई बटन पे क्लिक करिएगा, ठीक है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन जब इसमें आएंगे तो नीचे की तरफ एक ऑप्शन होगा डेटा यूजेज का, तो डेटा यूजेज पे क्लिक करना है और आपको क्या करना है, disable mobile data, disable wifi, इन दोनों को चालू कर देना है और बैकग्राउंड डेटा को बंद कर देना है। बस अब आपका कार्य हो गया, whatsapp का internet आपके बंद हो चुकी है। जब ऑफिस से वापस लौट के आइए तो ऐसे दबाइए और ऐप इन्फो में जाइए और आप यहाँ पे ना, यहाँ पर जो आप बंद किए थे डेटा यूजेज, इसमें जाइए और इन दोनों को चालू बंद कर दीजिए और इसको चालू कर दीजिए, फिर आपका सही हो जाएगा, पहले की तरह हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। दोस्तों मिलेंगे किसी और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।